Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए। इंडियन ऑयल की तरफ से परमानेंट सरकारी नौकरी की ज़बरदस्त वैकेंसीज निकल चुकी है। Official Notification रिलीज हो चुकी है। गाइस बहुत दिनों से वेट कर रहे थे हम लोग क्योंकि टेंडर रिलीज हो गया था पाइपलाइन डिवीजन्स का। सो फाइनली गुड न्यूज़ है आप सभी ITI Diploma Degree होल्डर्स के लिए। इंडियन ऑयल की पाइपलाइन डिवीजन्स की सरकारी नौकरी की बम्पर वैकेंसीज आ चुकी है। यहाँ पर चार सौ सड़सठ पोस्ट के लिए परमानेंट सरकारी नौकरी के लिए बम्पर वैकेंसीज निकाल दी गई है, जो कि ऑल इंडिया के फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, eligibility condition, selection process and application process वगैरह आपकी क्या होने वाली है। Let start now. आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नहीं सब्सक्राइब कर दें। आप अपना ट्रेड, अपना ब्रांच हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं आपको बता दूं कि आप एलिजिबल हैं या फिर एलिजिबल नहीं हैं। कैसे लगी पहली वीडियो आपको इंडियन ऑयल की, आपको ज़रूर बताइएगा। सो गाइज ये है आपका ऑफिशियल शॉर्ट नोटिफिकेशन जो कि रिलीज़ की गई है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से। ये नॉन एग्जीक्यूटिव पर्सनल्स की रिक्रूटमेंट है और ये जो वैकेंसी रिलीज़ की गई है रिफाइनरी डिवीज़न से, जितने भी रिफाइनरी डिवीज़न है उनकी सी दोबारा जो रिक्रूटमेंट है वो आपकी आपकी पाइपलाइन डिवीज़न से है, यानी दोनों जगह से ये वैकेंसीज निकाली गई है। रिफाइनरी डिवीज़न में भी वैकेंसीज होगी, सिलेक्शंस होगा और पाइपलाइन डिवीजन्स में मोस्टली ये रिक्रूटमेंट पाइपलाइन डिवीजन जैसे कि बोंगिया गांव हो गया आपकी, जैसे कि पाराद्वीप्स हो गया, इसकी अलग अलग रिक्रूटमेंट होगी। तो चलिए नॉन एग्जीक्यूटिव की पर्सनल्स की रिक्रूटमेंट है, अलग अलग वैकेंसीज होगी। देखिए फॉर पाइपलाइन डिवीजन्स के लिए जो वैकेंसीज है पच्चीस हज़ार से लेकर एक लाख पाँच हज़ार की सैलरी मिलेगी। पोस्ट कोड कौन कौन से आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। रिफाइनरी डिवीजन्स की भी सैलरी सेम होती है, इसके अलग अलग आपको यहाँ पर पोस्ट देखने को मिलेगी। मैं सारी पोस्ट कवर करूंगा, जितनी भी जेई की पोस्ट है, यानी कि जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसीज है, जितनी वैकेंसी ये, ये जो रिक्रूटमेंट सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी रिफाइनरी डिवीजन्स में। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जो पाइपलाइन डिवीजन्स में है, जहां पर assistant engineer and technical attendant जो आईटीआई की वैकेंसीज है उसकी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिस्कस करते हैं जो वैकेंसी निकाली गई है रिफाइनरी डिवीजन्स की तरफ से। अलग अलग पोस्ट होगी, अलग अलग फैक्ट्रियाँ होगी, रिफाइनरी फैक्ट्रीज। सबसे पहला पोस्ट है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट की, जो प्रोडक्शंस में रिक्रूटमेंट है। तो इसमें बहुत सारी रिफाइनरी डिवीजन देखने को मिलेगी, गुवाहाटी, बरौनी, गुजरात, हल्दिया, मथुरा, पानीपत, डिगबोई, बोंगियागांव एंड पारादीप। इसके अलग अलग पोस्ट डिवाइड की गई है। आप कैटेगरी वाइज भी पोस्ट देख सकते हैं और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट भी यहाँ पर देख सकते हैं। फिर आपको जेई की वैकेंसीज मिलेगी, आपकी पीएनयू में भी अलग अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसीज।
नेक्स्ट आपको रिक्रूटमेंट यहाँ पर देखने को मिली जेई असिस्टेंट में ओएनएम में वैकेंसी, ओएनएम में पानीपत में और पारादीप में वैकेंसी है। जेई की electrical engineering and junior technical assistant की जो रिक्रूटमेंट है ग्रेड फोर की, इसकी वैकेंसीज यहाँ पर इनवाइट की गई है। फिर आपकी जेई में मैकेनिकल की वैकेंसीज है या फिर जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट, इसके लिए अलग यहाँ पे ब्रांच आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जेई के लिए इंस्ट्रूमेंट इंजीनियरिंग के लिए वैकेंसीज है या फिर जेटी, जेटीए बोलते हैं जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट, इसके लिए अलग vacancy. Junior quality control analyst की रिक्रूटमेंट है, ये पोस्ट आप चेक कर सकते हैं कैटेगरी वाइज। फिर आपकी junior engineer assistant grade four में फायर एंड सेफ्टी ब्रांच के लिए वैकेंसी है, तो इसको आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसमें टोटली मोस्टली 400 प्लस रिक्रूटमेंट रिलीज की गई है, जो रिफाइनरी डिवीजन से वैकेंसीज आउट की गई है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी रिफाइनरी में ही निकाली गई है। पोस्टें रिजर्व्ड है, ऑल रिजर्व्ड पोस्टें होगी, कई सारी जो कैटेगरी वाइज है, जिसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसको हम देखते हैं बाद में। पहले चलते हैं दूसरी नंबर की नोटिफिकेशंस, जो दूसरी दो एक ही नोटिफिकेशन में दो नोटिफिकेशन अटैच है, रिफाइनरी डिवीजन और पाइपलाइन डिवीजन्स में। आप आईटीआई पास आउट हैं या फिर आप बीटेक इंजीनियरिंग कर रखे हैं तो आपकी जो पाइपलाइन डिवीजन्स में जॉब लगेगी, आपको पाइपलाइन डिवीजन्स में अप्लाई करना होगा। ओके, अब यहाँ पर आते हैं इंजीनियरिंग के लिए। इंजीनियरिंग के लिए engineering assistant, electrical branch, mechanical, TNI में रिक्रूटमेंट है। फिर आपकी वैकेंसी है टेक्निकल असिस्टेंट में। टेक्निकल असिस्टेंट में अलग अलग यहाँ पर आपको पाइपलाइन डिवीजन्स मिलेगी, जैसे उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, फिर आपको मिल जाएगी एनआरपीएल, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु, गुजरात, मध्य प्रदेश एंड राजस्थान। इसमें भी तरह तरह की अलग अलग वैकेंसीज निकाली गई है, लेकिन उतनी वैकेंसी नहीं है जितनी की रिफाइनरी डिवीजन्स में वैकेंसी है, बट रिक्रूटमेंट निकाली ज़रूर गई है। जहां पर ये टेक्निकल अटेंडेंट की जो पोस्ट है वो आईटीआई के ट्रेड वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मैं अभी ट्रेड बताऊंगा कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल होंगे। ये वैकेंसी इंजीनियरिंग के ट्रेड जो बी बीटेक और रिफाइनरी डिवीजन में डिप्लोमा के कैंडिडेट एंड कुछ पोस्ट डिग्री के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब पोस्ट को ध्यान से सुनना, मैं ए टू जेड पोस्ट आपको बताने वाला हूँ। तो जो रिफाइनरी डिवीजन्स की वैकेंसी है, सबसे पहले उसकी क्वालिफिकेशन सुन लो आप लोग। जो जेई की जितनी भी पोस्टें हैं, जैसे कि जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट हो गया, असिस्टेंट ग्रेड फोर, ये पीएनयू में सारे कैंडिडेट में याद रखना कि डिप्लोमा ज़रूरी है। बहुत सारी पोस्ट में आईटीआई वाले मांग अप्लाई करेंगे, लेकिन जितने भी पोस्ट है लगभग लगभग रॉ वन से लेकर चार नंबर तक, यानी कि पोस्ट कोड दो सौ एक से लेकर दो सौ चार तक थ्री ईयर की आपने डिप्लोमा कर रखी हो रिलेवेंट फील्ड में, रिलेवेंट ब्रांच में, तो ही अप्लाई कर सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रिकल में तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट पीएनयू में इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स ही एलिजिबल होते हैं। यहाँ पर आपकी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स ही अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपने आईटीआई कर रखी हो फिटर ट्रेड में तो अप्लाई कर सकते हैं, बट आपने फिटर ट्रेड से आईटीआई किया है और जेई में अप्लाई करोगे तो दो साल का एक्सपीरियंस आपका रिक्वायर्ड होगी। ओके गाइस, तो एक चीज़ का ध्यान रहे। देन आपको यहाँ पर मिलेगी बीएससी डिप्लोमा पेट्रोकेमिकल्स केमिकल टेक्नोलॉजी वाले अप्लाई कर सकते हैं जो प्रोडक्शंस में वैकेंसीज है। नेक्स्ट है जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर के बाद असिस्टेंट मैकेनिकल में वैकेंसी, तो इसमें कौन अप्लाई कर सकता है? डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अप्लाई कर सकता है, बट आपने आईटीआई फिटर ट्रेड में कर रखी हो, बट यहाँ पर एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगी, क्योंकि भैया आप जेई में अप्लाई कर रहे हो, आप टेक्निकल अटेंडेंट में अप्लाई नहीं कर रहे हो। टेक्निकल अटेंडेंट में फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं और सारे मोस्टली बहुत सारे ब्रांच एलिजिबल हैं उसमें। इसमें फिटर के इसलिए मैकेनिकल में एलिजिबल है क्योंकि ये पोस्ट जेई की है, जेई के अंडर में ही आप काम करोगे, इसीलिए एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस होगी। जेई इंस्ट्रूमेंटेशन में रिक्रूटमेंट है तो यहाँ पर डिप्लोमा इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। जेई में असिस्टेंट फोर की रिक्रूटमेंट, यहाँ पर आपको केमिस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री अपने बीएससी में कर रखी है, अप्लाई कर सकते हैं। J assistant fire and safety के लिए रिक्रूटमेंट है, तो फायर एंड सेफ्टी में मैट्रिक प्लस के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, याद रखना। बट इसमें हाइट मेजरमेंट होती है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए आपके पास, इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट एक्सपेंशन के साथ एंड वेट फिफ्टी केजेस एंड कई सारी चीज़ें में आपको यहाँ पर विजुअल्स देखने को मिलेगी। अब नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है क्वालिफिकेशंस पैरामीटर्स पाइपलाइन डिवीजन्स में। पाइपलाइन डिवीजन्स में बात करें जितनी भी इंजीनियरिंग असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट है, यार हम लोग सोच रहे थे इसमें बी बीटेक का मौका दिया जाएगा, बट यहाँ पर भी इंजीनियरिंग कैंडिडेट को मौका नहीं दिया गया है, सो सॉरी, बहुत कम ही कैंडिडेट को मिला है। तो इसमें भी डिप्लोमा के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Diploma relevant branch electrical engineering, electrical electronics, mechanical automobiles वाले अप्लाई कर सकते हैं। और टी एन आई ग्रेड फोर में electrical communications, radio communication, instrumentation, process engineering and electronics engineering. अब जो टेक्निकल अटेंडेंट की वैकेंसीज है यहाँ पे, और इस पाइपलाइन डिवीजन्स में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है, वर्क एक्सपीरियंस नॉट मैंडेटरी. जितने भी आईटीआई स्टूडेंट हैं फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, ना कोई अप्रेंटिसशिप की ज़रूरत है और ना ही कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। ओके, अब कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल है ये देख लो। ट्रेड यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन से अप्लाई करेंगे, electronic mechanic, fitter, instrument mechanic, instrument mechanic, chemical plant, machinist, grinder, mechanic cum operator, electronic communications, turner, wireman, draughtsman, mechanic industrial electronics, information technology, mechanic RNSS and mechanic diesel. बहुत सारे ट्रेड एलिजिबल होने वाले हैं, अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन डिप्लोमा वालों के लिए मस्त वैकेंसीज है। तो जितने भी डिप्लोमा स्टूडेंट है कमेंट में आप अपना ब्रांच ज़रूर बताना, क्योंकि बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है यार आप सभी कैंडिडेट के लिए। आईटीआई वालों के लिए थोड़ी कम ज़रूर है, लेकिन निकाल तो गई है। और इसी तरह घबराइए नहीं, बहुत सारे अभी पाइपलाइन डिवीजन और रिफाइंड डिवीजन से वैकेंसीज निकलना बाकी है, ये तो अभी शुरुआत है। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है सारी कंप्लीटेड होनी चाहिए। अगर एक्सपीरियंस कहीं पर मांगा गया आपके लिए तो वो भी कंप्लीटेड होनी चाहिए।
जो जेई की वैकेंसी ऊपर मैंने बताया था रिफाइनरी डिविजन्स में, उसमें वैकेंसी के लिए आपको एक्सपीरियंस मांगी जाती है। मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जितने भी डिप्लोमा इंजीनियर के स्टूडेंट है, क्योंकि यहाँ पर मांग दी गई है, आप देख सकते हैं। जो डिप्लोमा है, बीटेक है या फिर आईटीआई स्टूडेंट, इसमें आपके पास एक्सपीरियंस होगी मिनिमम एक साल का डिप्लोमा वालों के लिए। और अगर आप आईटीआई बेसिस पे अप्लाई करोगे रिफाइनरी में फिटर वाले तो दो साल का एक्सपीरियंस होगी। बाकी बात एज लिमिट वगैरह हम डिस्कस करने वाले। सो अठारह साल से लेकर छब्बीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। देन एज रिलैक्सेशन प्रॉपर मिलेगी एस टी एस सी वालों को पाँच साल की एंड ओबीसी वालों को तीन साल की। पे स्केल बहुत अच्छा होगा। जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए एप्लीकेशन चार्ज लगेगा फॉर्म अप्लाई करने के लिए। जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस वालों के तीन सौ रुपये एप्लीकेशन चार्ज लगने वाला है, कोई भी रिफंडेबल आपका नहीं होगा। और जितने भी S T S C candidate है, आई सी एल यूनिट्स के कैंडिडेट, उनके लिए कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फॉर्म फिलअप करनी है और ऑनलाइन स्टार्ट होने में टाइम है। आप सभी कैंडिडेट के लगभग लगभग बीस जुलाई से फॉर्म स्टार्ट होगा, सॉरी बाईस जुलाई दो हज़ार चौबीस से फॉर्म आपकी स्टार्ट होगी। लास्ट डेट इक्कीस अगस्त दो हज़ार चौबीस होने वाली है। तो एक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर की ये है आपकी ये न्यूज़ है। कुछ दिन कुछ दिन बाद आपको दो तीन दिन के बाद एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश होगी, देन उसके बाद ऑफिशियल नोटिफिकेशंस पब्लिश होगी। तो ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशंस है, तैयारी शुरू कर दो, वैकेंसी आपकी निकल चुकी है गाइस। फॉर्म के लिंक जल्दी एक्टिवेट, बाईस जुलाई से फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके रिगार्डिंग जितने भी सारे डाउट्स है कमेंट में ज़रूर बताना। मैं आप सभी कैंडिडेट के लिए एक सेपरेट वीडियो सिलेबस की लेकर आता आऊँगा, कैसे आप तैयारी करना चाहते हैं कमेंट में ज़रूर बताना। सिलेबस की वीडियो किसको किसको चाहिए, ताकि आपको पता चले कि आपको पढ़ना क्या है और एग्जाम्स में पूछा क्या जाएगा। ओके गाइस, तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी, अप्लाई करना मत भूलना। डाउट होगा एक्स्ट्रा में तो कमेंट ज़रूर बताइएगा। वीडियो इस पर लगी हो so please like share and subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।